नमस्कार निव्जिन्दी टीवी चैनल में आपका स्वागत है बंगाल में बीजीपी को एक और जटका विदानसबा सुमन रोई टीमसी में शामिल पच्चिम बंगाल में विदानसबा उपचनाओं की तारीखों के एलान के बाद भारतिय जन्ता पार्टी को तगड़ा जटका लगा है भारतिय जन्ता पार्टी के विदायक सुमन रोई ने पार्टी छोड़ दी है और उन्होंने ममता बेनर जी की पार्टी तुरुनेमल कॉंगरेस का दामन थाम लिया है तुर्नेमल्य कॉंगरेस नेता पार्त चटर जी ने बताया कि कालिया गंज से बीजेपी विदायक सुमन्ड रॉय बंगाल और उत्तर बंगाल के विकास के लिए हमसे जुड़े रहे हैं वो बंगाल की संस्कुरती और विरासत को अंशुक रखना चाते हैं उन्होंने कहा कि अपने पूर्व सहयोगी को फिर से शामिल करने के लिए पार्टी के महासचिव के रुप में यहां आया हूँ टीमसी में शामिल होने के बाद सुमन रॉय ने कहा कि मैं टीमसीपी का छात्र था BJP में शामिल हुआ और टिकिट लेकर उनके लिए जित हासिल जरूर की लेकिन मेरा दिल TMC में था लोगोंने 213 सीटों पर आशिरवात बरसाया है हमारे नेता उत्तर बंगाल और बंगाल के विकास के लिए बहुत काम कर रहे है और उन्होंने आगे कहा ये मेरा गलती थी कि मैं BJP में गया मैंने उनसे माफी मांगी ही है बहुत से लोग BJP से TMC में शामिल होने का इंतजार कर रहे है भवानिपूर सीट के बारे में पार्था चटर जी ने कहा कि चुनाव लोकतंतर का एक हिस्सा है हमने भवानिपूर के लिए मम्ता का नाम बहुत पहले गोशित कर दिया था मम्ता बेनर्जी रेकॉर्ड अंतर के चुनाव जीतेंगे इस बीच उपचेनाव की गोशना के महज एक घंटे के भीतर ही दक्षिन कोलकत्ता को के भवानिपूर इलाके में भवानिपूर सीट के लिए मम्ता बेनर्जी की चुनावी पोस्टर लगा दिये गे